स्टार प्लस के फेमस शो yeh rishta kya kehlata hai में सच में ही सवाल उठने वाला है कि Armaan और रोहित का रिश्ता क्या कहलाता है, क्योंकि आ गया है कहानी में जबरदस्त ट्विस्ट। क्या है वो ट्विस्ट, ये जानने के लिए video के एंड तक बने रहे। वहीं अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि रोहित पोद्दार परिवार में आ चुका है और दादी सा की खुशी का ठिकाना नहीं है। अपने प्यारे पोते को देखकर दादी सा बहुत खुश है और पोद्दार परिवार में खुशी आ गई है। माधव और विद्या तो इतने खुश हैं कि खुशी की वजह से अपने आंसू नहीं रोक पा रहे। माधव अकेले में जाकर रोता है तो अभीरा माधव को खुलकर रोने के लिए कहती है, क्योंकि रोहित के गायब होने पर माधव सबको संभालने के चक्कर में रो भी नहीं पाया था, जबकि विद्या भगवान की आरती करती है और भगवान का शुक्रिया अदा करती है। इसी बीच दादी सा डांस करने लगती है। दादी सा के साथ पूरा परिवार भी खुशी से डांस करते हैं, लेकिन फिर आएगा कहानी में एक नया मोड़, क्योंकि रोहित के आने से हिल जाएगी Ruhi की दुनिया। वहीं Ruhi के लिए दादीसा का मन पिघल गया है और वो उसे घर में वापस आने के लिए कहती है। दादीसा Ruhi से कहती है कि रोहित को घर में वापस लाने वाली वही है और अब वो चाहे तो दोबारा अपना रिश्ता शुरू कर सकती है। दादीसा Ruhi के हाथ में उसका मंगलसूत्र थमा देती है। मंगलसूत्र को देख Ruhi हैरान परेशान हो जाती है, क्योंकि आखिर वो भी तो सच में नहीं जानती कि उसका और रोहित का ये रिश्ता क्या कहलाता है। Ruhi को समझ नहीं आएगा कि वो क्या करे, क्योंकि प्यार और शादी की उम्मीद तो Armaan में देख रही है और अगर वो रोहित को चुनती है तो Armaan तक जाने वाले सारे रास्ते बंद हो जाएंगे। वही Armaan और अभीरा मिलकर रोहित के लिए रूम डेकोर करते हैं, क्योंकि असल मायनों में पोद्दार परिवार में खुशियां आ जाई है, दिवाली आ जाई है। इसी बीच अभीरा बाहर बर्तन में पानी रखती है जिससे चांद को देख सके, क्योंकि ये शुभ होता है। तभी दादी सा भी अपना बर्तन लेकर आ जाती है। तब अभीरा दादी सा से एक दिन दोनों की लड़ाई को साइड कर खुशियां मनाने को कहती है और दादी सा पहली बार अभीरा की बात मान जाती है। यहाँ तक कि दादी सा अभीरा को चॉकलेट भी देती है, क्योंकि उनका रोहित जो आया है। लेकिन असली तमाशा तो तब होगा जब रोहित को होश आएगा। असली भूचाल तो तब होगा जब रोहित को होश आएगा, क्योंकि रोहित Armaan को सबके सामने सौतेला कहेगा। वो कहेगा कि उसने घर छोड़कर बहुत बड़ी गलती की थी। रोहित कहेगा कि दादी सा ने हमेशा सही कहा है कि सगा सगा होता है और सौतेला सौतेला ही रहता है। अब क्या Armaan ये अपमान का घूंट पी जाएगा? क्या रोहित Ruhi को अपनाएगा? आपको क्या लगता है, हमें comment करके जरूर बताएं। इसी तरह के और भी सीरियल अपडेट जानने के लिए फॉलो सब्सक्राइब करें instafeed को, साथ ही प्रेस करें हमारा बेल आइकन। और अगर आप ये video फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना ना भूलें।